आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ हलो गाईज हमारे पास आपे क्वेशन दे रखा है इसमें से बूच रखाए कि एवाल्यूएट लिमिट एंटेंट्स तु जीरो तु न फैक्टोरियल अपन एन फैक्टोरियल अपन एन की पावर एन इसकी होल पावर वन अपन न तो चलिए इसका सल्यूशन देखते हैं कैसे से सॉल्ल करेंगे सल्यूशन तो हमें क्या पता है इस ये फंक्शन हमें दे रखा है तो इसको हम पहले तो as it is लिख लेते हैं लिमिट एन टेंट्स तू जीरो तू एन फैक्टोरियल अपन एन फैक्टोरियल इंटो इन की पावर एन इसे हम मान लेते हैं y के पराबर ठीक है तो अब क्या करेंगे log लेते हैं हम दोनों तरफ तो taking log both sides ठीक है तो हमने log ले अब दोनों तरफ तो यहाँ पर क्या आ जाएगा ln of y is equal to ln limit पहले तो लिमिट तो रहेगी limit and tends to infinity ln of 1 by 1 यहाँ पर 2n factorial upon n factorial into n की पावर n ठीक है यह है अब क्या करेंगे हम हमें log की प्रॉपर्टी यहाँ पर 1 upon n अब हमें क्या पता है कि log की प्रॉपर्टी जब log b to the power a होता है log b to the power a तो इसको a log b लिख सकते हैं यह होती ही log की प्रॉपर्टी तो हम यहाँ पर use करेंगे तो हो जाएगा ln of y is equals to limit n tends to infinity 1 upon n ln 2n factorial अब 2n factorial को अगर मैं open करूंगा तो यह कैसे होगा 2n into 2n minus 1 into 2n minus 2 अब 2 यहाँ क्या आएगा n plus 1 into n factorial बाकी की terms बचेंगे upon n factorial into n की power n यह होगा तो यहाँ से हम n factorial से n factorial काट सकते हैं और इसको ऐसे लख सकते हैं ln y is equals to limit n tends to infinity 1 upon n ln of 2n 2n minus 1 2n minus 2 up to 2n minus 3 up to n plus 1 upon n की power n तो यह हम कैसे लिख सकते हैं यह होगा ln y is equals to limit limit n tends n tends to infinity अब यह क्या होगा sum वाला limit sum इसको लिख सकते हूँ sum of r equals to 1 say n ln of 1 plus r by n यह लिख सकता हूँ मैं अब मुझे पता है कि अगर sum ऐसे limit n tends to infinity होगा और यह 1 by n यहाँ पे यह इस format में होगा तो यह sum limit का question मन जाता है जिदर हमें से integration में convert कर सकते हैं summation को तो जब यह हो जाता है तो उसमें क्या होता है 1 by n को हम d x put कर सकते हैं 1 by n is equals to d x r by n जो term होती हो हमारी x बन जाती है तो हमारे पास यह बन जाएगा क्या ln y is equals to यह हो जाएगा हमारा 0 से 1 ln 1 plus x d x ठीक है यह हो जाएगा sum की जाएगा summation की जाएगा integration आजाता है element जब end रंट सो infinity हो रहे होगी तब ठीक है तो यह वाली हमारी integration मन जाएगा तो हम इसको simply integrate करना है तो यह हो जाएगा है ठीक है तो हम यूवी by parts लगाएगे तो उसमें क्या होता था दो function मान देते first function और second function अब दो function होते तो first वाली को तो हम करते थे integrate second वाली को करते थे differentiate और इसमें हम लगाएगे by parts ठीक है तो हम क्या करेंगे यह हो जाएगा हमारा क्या x ln of 1 plus x यह हो जाएगा हमारा 0 से 1 minus integration of अब 1 का integration तो x हो जाएगा और ln of 1 plus x का differentiation हो जाएगा 1 plus x dx यह हो जाएगा यह हो जाएगा 0 से 1 तो अब हम इसे solve करेंगे तो यह हमारे पास आएगा ln y is equals to x ln 1 plus x तो यह हो जाएगा हमारा 2 ln 2 minus इसका integration करेंगे हम तो हमारे पास मिल जाएगा हमें x minus ln of 1 plus x x minus ln of 1 plus x ठीक है यह हो जाएगा हमारा इसमें हम 0 से 1 पुट कर देते हैं तो यह हमारे पास जो final answer आएगा हमारे पास यहाँ पे क्या है का ln 2 minus 1 minus ln 2 ठीक है तो यह हमारा कितना हो जाएगा ln of 4 by e यह हमारे पास यह पचेगा क्यों? ln of 4 by e कैसा है ln e is equal to 1 यह होता है ठीक है तो अब हमने क्या किया ln यह हमारा किसके बराबर आगा ln y k तो हमारा जो y है वो किसके बराबर आजाएगा 4 by e k तो यह हो जाएगा हमारा इस integration का answer Thank you guys for watching the video Hope you like the solution Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल ता 10 million से जादा students कभर हो सा आज ही डाउनलूट के ले doubtnet आप यह WhatsApp कीजिए अपने doubts 8-400-400-400 पर